नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर प्रिशांद और आप लोग देख रहे हैं और एकर डेंटल गेर यूट्यूब चाहिए तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन सबी लोगों के लिए जिनके मसूरे जो हैं हमेशा सूजे रहते हैं या फिर फूल जाते हैं और उनके मसूरे से खून आता है तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं बस बात करूंगा घरे लूप जार के तो दोस्तों अगर आपकी मसूरे फूले हुए हैं और उसमें से खून आता है तो आप कुछ टिप फॉलो कर सकते हैं जिससे आपका घर में उपचार हो गंदगी पैट जाती है दात के चारो और उसकी वह से मसूरे फूल जाते हैं और फिर जब हम ब्रश नहीं करेंगे तो फिर मसूरे तो फूले ही रहेंगे ना क्यूंकि गंदगी हटेगी निए तो पहले तो अप अच्छे से ब्रश करो किसी hard brush से मत करना और जोर जोर से मत करना दीरे दीरे करो जिसमें अपके छिले नहीं और अच्छे तरे ब्रेस्ट करने के बात, जो है दिन में सुबहे से लेके शाम तक तेन से चार बार आपको मुंगोन पानी में नमग डालके खुला करना है यह पांस से साथ दिन तक करना है इसके अलावा अपने खाने में वह चीज बढ़ा सकते हो जिसमें विटामिन C हो जैसे की आमला जैसे की नीमो की यह बढ़ा सकते हो या फिर आप विटामिन C का सप्लीमेट भी ले सकते हो जो कि आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिछ जाएगा तो बस इतना कर लोगे तो कोई भी परिशानी हो तो वो जरूर कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं तो दोस्तों हमस्कार